हेलो दोस्तों, Geo Guruji Classes में आपका स्वागत है। मैं Rohitsharma, सब्जेक्ट अपना Geography. देखिए आज टॉपिक अपने पास में है प्राथमिक क्रिया के अंदर कृषि है सहकारी कृषि। तो टॉपिक डालेंगे अपन प्राथमिक क्रिया, और प्राथमिक क्रिया में जो कृषि आती है वो है सहकारी कृषि। छोटा क्वेश्चन इसमें से बन के आता है, क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपसे, सहकारी कृषि किसे कहते हैं? सहकारी कृषि के बारे में पूछता है क्वेश्चन। अब देखिए सहकारी कृषि होती क्या है। जब किसान एक समूह बनाता है और कृषि से अधिक लाभ कमाने के लिए स्वेच्छा से एक सहकारी संस्था बनाकर कृषि कार्य संपन्न करता है, इसे कहते हैं सहकारी कृषि। मतलब किसान क्या करता है, अपनी कृषि से अधिक लाभ कमाने के लिए एक समूह का निर्माण करता है, स्वेच्छा से एक संस्था का निर्माण करता है, और वो संस्था बनाकर बहुत सारे किसान लोग होते हैं और वो सब एक जगह इकट्ठे होकर और एक समूह बना लेते हैं और एक सहकारी संस्था का क्या करते हैं, निर्माण कर देते हैं और उसके अनुरूप कृषि कार्य संपन्न करते हैं, इसे कहते हैं सहकारी कृषि। ठीक है, तो परिभाषा मैं आपके सामने लिख रहा हूं। जब कृषकों का एक समूह, ठीक है, मतलब कृषक होते हैं उनका एक समूह होता है, अपनी कृषि से अधिक लाभ कमाने के लिए एक सहकारी संस्था का निर्माण करते हैं, ठीक है, जिससे वो अधिक से अधिक लाभ प्राप्त कर सके, निर्माण करते हैं और उसके अनुरूप कृषि कार्य संपन्न करते हैं। ठीक है, समझ में आ गया होगा संस्था का निर्माण कैसे। बहुत सारे कृषक एक जगह मिल जाते हैं, एक संस्था का निर्माण करते हैं। क्यों करते हैं? और स्वेच्छा से करते हैं, कोई दबाव प्रेशर में नहीं होते। और ये इसलिए करते हैं क्योंकि अधिक से अधिक उनको लाभ कमाना होता है। ठीक है, अब देखिए और सहकारी संस्था में और क्या-क्या चीजें होती है। देखिए सहकारी जो संस्था है उसमें जो कृषक होते हैं उन कृषकों को सभी प्रकार की सहायता इस सहकारी संस्था से प्राप्त होती है। जैसे कि चीज़ों की कोई खरीद करनी है किसानों को तो आसानी से चीज़ों की खरीद हो जाती है। कृषि उत्पादन को उचित मूल्य पर बेचना इसी संस्था का काम होता है। और सस्ती दरों पर जो प्रसंस्कृत जो साधन होते हैं, प्रसंस्कृत साधन कौन से होते हैं? जो डिब्बे में बंद हो, जैसे कि डिब्बे में बंद फल, डिब्बे में बंद आपकी जो मछली होती है, सब्जियां होती है, नट्स होते हैं या दूध, ठीक है, डिब्बे में बंद होके तो आते हैं। तो ये सारे संसाधन होते हैं प्रसंस्कृत साधन। इनको जुटाने में मदद करने का काम भी कौन करती है? सहकारी कृषि करती है। ठीक है, तो इसको हम किस तरीके से लिखेंगे, देखिए, सहकारी संस्थान कृषकों को सभी प्रकार की सुविधा उपलब्ध करवाती है। जैसे कि अब सुविधाएं कौन सी, जैसे कि पहले मैंने क्या बताया आपको, चीजों को खरीद करने में, है ना, कोई सी भी चीजों को, चीजों की खरीद करने, ठीक है। इसके अलावा आपके जो कृषक जो उत्पादन है, कोई भी चीज उत्पादित हुई है उसे उचित मूल्य पर बेचना, कृषि उत्पादित माल को उचित मूल्य पर बेचना। व क्या बताया मैंने, सस्ती दरों पर प्रसंस्कृत साधनों को जुटाना, सस्ती दरों पर प्रसंस्कृत प्रसंस्कृत साधन, जैसे कि लिख देता हूं मैं यहां पे, डिब्बे बंद मछली, दूध, नट्स, ठीक है ना, सब्जियां, फल, ठीक है, आदि को जुटाने में मदद करना सहकारी कृषि कहलाती है। मतलब सहकारी कृषि जो होती है ना, ये किसानों को चीजों को खरीद करने में मदद करती है, कृषि उत्पादित जो माल होता है उसे उचित मूल्य पर बेच सके ये कार्य करेगी, और सस्ती दरों पर जो प्रसंस्कृत साधन होते हैं उन्हें जुटाने में मदद करती है, यही कहलाती है सहकारी कृषि। अब देखिए आगे, जो सहकारी आंदोलन जो कृषि है, या सहकारी आंदोलन कह दीजिए, सहकारी कृषि कह दीजिए, या सहकारी संस्था कह दीजिए, एक शताब्दी पूर्व प्रारंभ हुआ था। सहकारी जो संस्थान है ये पश्चिमी यूरोप के डेनमार्क, नीदरलैंड, इसके अलावा बेल्जियम है, स्वीडन है या इटली है, यहाँ पर सफलतापूर्वक ये कृषि प्रचलित हुई थी। लेकिन सबसे ज़्यादा जो प्रचलित हुई थी ये कृषि वो हुई थी डेनमार्क के अंदर, जहाँ पे प्रत्येक कृषक जो है वो इस संस्था से जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। इसको भी अपन इसमें मेंशन करेंगे, ठीक है। सहकारी कृषि एक शताब्दी पूर्व प्रारंभ हुई है, ठीक है, इसको डालना जरूरी है। और सहकारी संस्थाएँ कहां-कहां पर लागू हुई थी? सहकारी संस्थान पश्चिमी यूरोप में एक शहर डेनमार्क, ठीक है, इसके अलावा आपका बेल्जियम है, स्वीडन है, ठीक है, इटली है, में सफलता पूर्वक स्थापित हुई, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा प्रचलित हुई। एक और नीदरलैंड भी है, नीदरलैंड, ठीक है ना। Denmark, Belgium, Sweden, Netherland, Italy, यहाँ पर बहुत ही प्रसिद्ध रूप से सफलतापूर्वक इसको मिली, सफलता मिली। लेकिन सबसे ज़्यादा जो सफलता मिली थी वो कहाँ मिली थी? डेनमार्क के अंदर। ये क्वेश्चन अगर आ जाए, क्वेश्चन कैसे आ सकता है कि सहकारी कृषि को सबसे ज़्यादा विश्व में जो सफलता मिली वो कहाँ पर मिली, तो आपको देना है आंसर डेनमार्क के अंदर। तो आप इसको भी मेंशन कर सकते हैं, कैसे लिखोगे? सहकारी कृषि को सबसे अधिक सफलता डेनमार्क में मिली, जहाँ पर प्रत्येक कृषक इस संस्था से या इस संस्था का सदस्य है। तो इसको भी आप मेंशन कर सकते हो, ठीक है ना, मतलब इसको अंदर डेनमार्क आपको डालना है, ठीक है ना। तो ये आपको मैंने बताया प्राथमिक क्रिया के अंदर सहकारी कृषि के बारे में। और ये जो सहकारी कृषि होती है वो एक कृषकों का समूह होता है जो कृषि से अधिक लाभ कमाने के लिए स्वेच्छा से एक सहकारी संस्था बनाकर कृषि कार्य को संपन्न करते हैं, इसे ही सहकारी कृषि कहते हैं। ये वीडियो जो है वो सहकारी कृषि से संबंधित हुआ। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे प्राथमिक क्रिया ही होगी, उसमें सामुदा-, सामूहिक कृषि के बारे में अध्ययन करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।